Hello everyone, welcome to the Gurukul. और साल की अच्छी वैकेंसी, बड़ी वैकेंसी आ चुकी है, जो है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज के द्वारा। और ये tgt और pgt दोनों की वैकेंसी है। और याद रखिएगा, रजिस्ट्रेशन की जो डेट है उसकी 29/10/2020 को से स्टार्ट हो रहा है ये। और आपको जो शुल्क जमा करने की जो तिथि होगी वो, वो भी 29/10 सेम डे होगी। ऑनलाइन आप जो रजिस्ट्रेशन है, लास्ट डेट है वो 27 नवंबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे। और ऑनलाइन जो है ना फ़ीस जमा करने की जो तारीख है 27 नवंबर तक ही है। और सबमिट करने की लास्ट डेट है 30 नवंबर। तो ये यूपी में अगर आप यूपी में टीचर बनना चाहते हैं, आप इंटरेस्टेड है tgt और pgt के लिए उत्तर प्रदेश के लिए, तो आप कर सकते हैं। और कितनी वैकेंसी आए तो ध्यान दे दीजिए, यहाँ पे कुल 12,913 पदों के लिए tgt की, ये जो मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर, ये tgt की वैकेंसी की पहले बात कर रही हूँ। tgt के बाद pgt के बारे में बताऊंगी आपको। तो यहाँ पर जो tgt वाले हैं उनके लिए सेपरेट वैकेंसी है, 12,913 वैकेंसी है। तो अगर और जो आवेदन है ऑनलाइन माध्यम से किया जा रहा है, बाकी डिटेल्स आप इसमें पढ़ सकते हो और मैं आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगी, इसकी आप डिटेल्स पढ़ लेना। ये सिर्फ इन्फॉर्मेशन था कि इस साल क्योंकि वैकेंसीज आई नहीं है कोई भी और बहुत सारे बच्चे वेट कर रहे हैं और यूपी की जो वैकेंसी है उसके स्टूडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं, तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं यूपी में टीचर बनना चाहते हैं तो यहाँ पे बिल्कुल कर सकते हैं। और यहाँ पर रिजर्वेशन भी रहेगा, अलग अलग कैटेगरी वाइज के लिए रिजर्वेशन मिलेगा। तो आप डिटेल में पूरा पढ़ लीजिए किस किस के यहाँ पर रिजर्वेशन मिल रहा है और आपको ऑनलाइन यहाँ पर कैसे करना है रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे पूरा डिटेल दे के रखा है। फिर भी आपको कोई भी इसमें अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट कर, कर दीजिए, मैं इसके ऊपर सेपरेट आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगी। और इसके बाद ध्यान दीजिए फ़ीस कितना पे करना है आपको। तो जो इसकी भरने की जो अगर जनरल कैटेगरी है उसके लिए 700 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 400 है और फिर अन्य पिछड़ा वर्ग है उसके लिए भी 700 है, अनुसूचित जाति 400 और 200 अनुसूचित जनजाति के लिए। और महिला है तो महिला के लिए क्या होगा, 1 से 5 तक उनकी श्रेणी के अनुसार ही है। जैसे कि लेडीज़ है उनके लिए भी सेम है इसी के हिसाब से, और विकलांगों के लिए भी इसी तरह से ये फ़ीस है इसकी 700 मान के चलिए जनरल। और आगे देख लो, आ, डेट जो है ना आपकी 1 जुलाई जो है कितनी होनी चाहिए, 1 जुलाई 2020 को आप 21 वर्ष से कम नहीं होने चाहिए। और तो यहाँ पर जो है ना 21 वर्ष पूरे किए होने चाहिए, ये आपकी जो है ना डेट है। उसके अलावा जो वेतनमान है आपका, जो प्रसिद्धि जिसे tgt बोलते हैं, प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक, जो उसकी ग्रेड लेवल 7 है उस हिसाब से 46 ग्रेड पे रहेगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपका जो सेंटर है वो कहाँ, यूपी के अंदर ही आपका सेंटर होगा। तो आपको जितने ही परीक्षा केंद्र हैं वो उत्तर प्रदेश के अंदर ही होंगे। और आप आगे देख लेते हैं, अब ये आ, जो एग्ज़ाम जो होगा आपका 500 मार्क्स का होगा और कितने होंगे टोटल फाइव पाँच सौ अंकों का होगा और 125 प्रश्न होंगे और हर प्रश्न 4 अंकों का होगा और सभी प्रश्न अनिवार्य होंगे। और आगे देखो, आपको जो टाइम दी जाएगी इसके लिए 2 घंटे की टाइम दी जाएगी और सभी एमसीक्यूज फॉर्मेट में होंगे, आपके जो क्वेश्चन होंगे एमसीक्यूज फॉर्मेट में होंगे। इसके अलावा आगे देखिए, कुछ अलग-अलग जो है, जो शिक्षक जो पहले से हैं उनके लिए, तदर्थ शिक्षकों के लिए कुछ वेटेज दिया गया है, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि अगर वो उनके द्वारा जो काम करने की जो अवधि है वो उसके हिसाब से उनको पॉइंट्स दिए जाएंगे, एक्स्ट्रा मार्क्स दिए जाएंगे और फाइनल मेरिट लिस्ट कुछ इस तरह से बनेगी। तो ये था पूरा डिटेल। tgt और pgt दोनों की वैकेंसी आई है। तो ये था, ये पहले मैंने बताया tgt का, और ये इस तरह से आपको अगर S C S T O B C के लिए आपको जो फॉर्मेट है वो देना है। जो हैंडीकैप है, फिजिकली हैंडीकैप है, उनके लिए कुछ इस तरह का। और देखो यहाँ पे आप जो मेन चीज़ है वो देखना है, हिंदी के लिए जनरल के लिए कितनी वैकेंसी है, 1054। और इस तरह से बाकी देख लीजिए, मैथमेटिक्स के लिए भी 1050 वैकेंसी है, tgt मैथ्स के लिए, tgt होम साइंस के लिए, tgt उर्दू के लिए, tgt इंग्लिश, tgt कला आर्ट यानी कि, और tgt सोशल साइंस, tgt सिलाई और संस्कृत और साइंस के लिए, tgt साइंस के लिए 984। और इस तरह से आप देख सकते हो। और बालिका वर्ग के लिए, शिक्षक बालिका वर्ग के लिए यहाँ पे जनरल के लिए अलग से, क्योंकि यहाँ पे महिलाओं को रिजर्वेशन है तो आपको अलग से 125 सीट है हिंदी के लिए, तो महिलाओं को रिजर्वेशन रहेगा। टोटल 841 जो है ना जनरल के लिए, और टोटल 1462 महिलाओं से भरी जाएगी सीट।
तो ये टोटल वैकेंसी है। आप देखिए, अब क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो हिंदी है, अगर आप हिंदी के लिए अप्लाई कर रहे हैं tgt हिंदी के लिए, तो आपको बीए हिंदी में होना चाहिए और संस्कृत के साथ आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए या फिर उसके समकक्ष होना चाहिए, साथ में बीएड की डिग्री होनी चाहिए, और या फिर आपका इस तरह से हो सकता है। मैथ्स के लिए आपका बीए या फिर बीएससी और जो बीएड है वो क्या किससे होना चाहिए, मैथमेटिक्स से। होम साइंस है, उर्दू के लिए देख लीजिए, धीरे से देख लीजिए, और ये जो पीडीएफ है आप आराम से भी पढ़ सकते हैं, इसको मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी। ये tgt इंग्लिश के लिए है, संस्कृत के लिए भी है यहाँ पे, और कॉमर्स के लिए आपका बीकॉम होना चाहिए। एग्रीकल्चर के लिए आपका बीएससी इन कृषि होना चाहिए, बीएससी इन एग्रीकल्चर होना चाहिए। कला के लिए देखिए, आपका कला के लिए भी वैकेंसी है, उसके लिए आपको क्या होना चाहिए, बीएड, एमए, पीएचडी किसी भी तरह का जो है ना, अगर आपके पास कोई प्रमाण पत्र है तो आपको यहाँ पे प्राथमिकता दी जाएगी। शारीरिक शिक्षा जो है यानी फिजिकल EDUCATION, उसके लिए क्या होना चाहिए, आपको सीपीएड का सर्टिफिकेट होना चाहिए। सिलाई, सिलाई के लिए क्या होना चाहिए, इंटरमीडिएट होना चाहिए, और इंटरमीडिएट में सिलाई सहित क्या होना चाहिए, सीटी में सिलाई की विशेष योग्यता होनी चाहिए। साइंस के लिए देखिए फिजिक्स, यहाँ पे फिज, फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ बीएससी होना चाहिए और साथ में आपको बीएड होना चाहिए। इसके अलावा सोशल साइंस में आपको बीए होना चाहिए, इनमें से किसी दो विषयों के साथ, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र या फिर अर्थशास्त्र, और साथ में बीएड तो होना कंपलसरी है। फिर म्यूजिक teachers की भी है। तो ये था tgt का। अब देख लेते हैं pgt का। तो अब बात कर रही हूँ pgt की। तो देखो pgt के लिए जो वैकेंसी है, हिंदी pgt के लिए है 213 पोस्ट है, pgt मैथ्स के लिए 65, होम साइंस के लिए 1, इकोनॉमिक्स के लिए 74, हिस्ट्री के लिए 36, इंग्लिश के लिए 161, आर्ट के लिए 24, सिविक्स के लिए 81, ज्योग्राफी के लिए 124, साइकोलॉजी के लिए 19 और एजुकेशनल यहाँ पे शिक्षा शास्त्र के लिए 18, समाज शास्त्र के लिए 35, संस्कृत के लिए 147 और बायोलॉजी के लिए 68, फिजिक्स के लिए 97 और pgt केमिस्ट्री के लिए 98 और फिजिकल EDUCATION के लिए 6 और इस तरह से 22, वाणिज्य के लिए, कृषि के लिए 16 और सैन्य विज्ञान के लिए 7 और तर्कशास्त्र के लिए 3। इस तरह से ये वैकेंसी है। इसके अलावा महिलाओं को आरक्षण है, तो देख सकते हैं इस तरह से जनरल के लिए क्या सीट है और ओबीसी, एससी, एसटी, तो टोटल इस तरह से 314 सीट आरक्षित है महिलाओं के लिए। तो ये है pgt का। अब pgt के लिए आपको एमए होना चाहिए, हिंदी करना है तो आपको उसके साथ साथ बीएड होना चाहिए।
और अगर यहाँ पे हिंदी में हिंदी के अलावा गणित के लिए आपको एमए या फिर एमएससी होना चाहिए और साथ में बीएड होना चाहिए। होम साइंस है, उर्दू है और अंग्रेजी है, यहाँ भी आपको क्या होना चाहिए, आपका मास्टर डिग्री होनी चाहिए सब्जेक्ट में और साथ में उसके साथ बीएड होना चाहिए। तो ठीक इस तरह से आप देख सकते हो अलग अलग सब्जेक्ट के लिए अलग अलग यहाँ पे pgt के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन है जिसमें जिसमें मास्टर्स होना ही चाहिए pgt के लिए। तो ये था हमारा एक छोटा सा वीडियो जो आपको ये बताने के लिए, क्योंकि साल की बड़ी वैकेंसी है और यूपी से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अप्लाई करेंगे इसके लिए और कोई भी इसके लिए फॉर्म फिलअप कर सकता है। कोई भी डाउट हो इस फॉर्म को लेकर तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो ये थी इन्फॉर्मेशन की वीडियो। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and take care. Thanks for watching.